हेलो गाइज, आपके अपने यूट्यूब चैनल DIGITAL DEVBHOOMI में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आपने भी दिसंबर माह में Indian Army की जो भर्तियां आई थी उसके लिए अप्लाई किया था तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी होने वाली है, क्योंकि अभी ब्रेकिंग न्यूज़ के माध्यम से कह सकते हैं या फिर न्यूज़पेपर के माध्यम से कह सकते हैं कि जो भर्तियाँ होने वाली हैं रानीखेत में उनकी डेट शीट जारी कर दी गई है। यह पंद्रह फरवरी से लेकर दस मार्च के बीच होने वाली हैं और यह छः डिस्ट्रिक्ट में होंगी कुमाऊं मंडल में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो विस्तृत जानकारी इस वीडियो में जानते हैं। तो यदि आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेटेस्ट भर्ती से रिलेटेड जानकारियां समय समय पर पाने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल DIGITAL DEVBHOOMI को सब्सक्राइब करें और उसके पास में ही बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। तो गाइस, जैसे कि न्यूज़पेपर की हेडलाइन है, रानीखेत में सेना की ओपन भर्ती रैली पंद्रह से। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद जो इसमें नेक्स्ट जानकारी लिखी है भर्ती से रिलेटेड, आइए जानते हैं। सेना की पंद्रह फरवरी से प्रस्तावित ओपन भर्ती रैली की तैयारियां शुरू हो गई हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, पंद्रह फरवरी से रैलियां स्टार्ट होने वाली हैं। इसके लिए प्रशासन की तरफ से पूरी तैयारी कर ली है। भर्ती रैली यहाँ सोमनाथ मैदान में होंगी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं कि सोमनाथ मैदान कहाँ है, रानीखेत में है। तो रानीखेत में यह भर्ती होने वाली है। तो भर्ती ए आर ओ पिथौरागढ़ की ओर से कराई जाएंगी। तो इसे कौन कराएगा, ए आर ओ पिथौरागढ़ के थ्रू कराया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जो भर्तियां कराई जाएंगी वह पंद्रह फरवरी से लेकर दस मार्च तक कराई जाएंगी, जिसमें कुमाऊं के सभी जिलों के युवा किस्मत आजमाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इसमें कुमाऊं के जो छह डिस्ट्रिक्ट हैं उनके युवा इसमें प्रतिभाग करने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें जैसे कि यहाँ पर भी शो कराया गया है, दिखाया गया है, लिखा है कुमाऊं के छह जिलों के युवा आजमाएंगे किस्मत। तो संयुक्त डिस्ट्रिक्ट अपूर्वा पांडे ने शनिवार को यहाँ सैन्य और प्रशासनिक अधिकारियों संग बैठक कर रैली की तमाम व्यवस्थाएं चाक चौबंद करने के लिए निर्देश दिए। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद कहा गया है कि बैठक में तय हुआ कि युवाओं के ठहरने की व्यवस्था नगर के विभिन्न विद्यालयों में की जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, जो ठहरने की व्यवस्था भी की गई है अभ्यर्थियों के लिए जो इसमें प्रतिभाग करने वाले हैं इन भर्ती रैलियों में। तो इस प्रकार से जल्द ही रानीखेत में भर्ती रैली का आयोजन किया जाने वाला है। तो अपनी तैयारियों को बनाए रखें।